Good morning all of you. आज का सुविचार, रात को जल्दी सोना और सुबह जल्दी उठना मनुष्य को स्वस्थ, संपन्न और बुद्धिमान बनाता है। शरीर और मन को शांत करने के लिए ध्यान मुद्रा में बैठिए। निशंक होई रे मना, निर्भय होई रे मना, प्रचंड स्वामी बळपाठीशी नित्य आहे रे मना। अतर्क्य अवधूत हे स्मरणगामी, अशक्य ही शक्य करतील स्वामी, अशक्य ही शक्य करतील स्वामी, अशक्य ही शक्य करतील स्वामी। धीरे धीरे आंखें खोलिए। बच्चों, आज मैं आपको सर्वांगासन सिखाने वाला हूँ। सबसे पहले ज़मीन पर लेट जाइए, फिर धीरे धीरे पैर ऊपर लाना है थर्टी डिग्री एंगल पर, उसके बाद नाइन्टी डिग्री एंगल पर, फिर दोनों हाथों की मदद से पैरों को सर के तरफ लाने की कोशिश करना है इस तरह से। उसके बाद हाथों को कमर पर रखकर कोहनी की मदद से पैर ऊपर सीधे करना है और जितना हो सके उतना उतना होने के बाद अपना शरीर स्थिर कर लेना है। इस आसन में शुरुआत में 30 से 1 मिनट रुकने का प्रयास करें और फिर धीरे-धीरे समय बढ़ाना है। वापस आते समय भी यह ध्यान देना है कि हाथ तुरंत ना छोड़े। पैरों को सर के तरफ लाना है, हाथों को ज़मीन पर रखते हुए पीठ के बल आना है, फिर पहले स्थिति में धीरे-धीरे आ जाना है। बच्चों, अब यह वीडियो देखिए, उसके बाद मैं इस आसन के लाभ और सावधानियों के बारे में बताता हूँ।
आशा करता हूँ आपने वीडियो अच्छे से देखा होगा। बच्चों, सर्वांगासन यह रिवर्स पोज होता है, जिसमें आपका सर जो है वह नीचे होता है और पैर ऊपर, जिससे अपने ब्लड का जो फ्लो है वह दिल की तरफ और सर के तरफ जा रहा होता है। ज़्यादा करके हम हमेशा खड़े रहते हैं या बैठे रहते हैं तो ब्लड जो होता है वह नीचे की तरफ जा रहा होता है। आपने कभी देखा होगा कि किसी की पैर के जो नसें हैं वह ब्लू लाइंस या फिर रेड लाइंस दिखती है। यह आसन करने से वह प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। डायबिटीज़ और थायराइड को भी ठीक करने में मदद होती है। इस आसन से चेहरे का ग्लो उभरने लगता है। बालों के लिए भी यह आसन अच्छा है। यह आसन करने से मोटापा कम हो करता है। आँखों से जुड़ी बीमारी दूर होती है। हमारी जो इम्यूनिटी पावर है वह भी इस, इस आसन से बढ़ती है। इस आसन को करने से दिमाग तेज चलता है। दिमाग की समस्या को भी कम करता है। सावधानियों के लिए यह ध्यान रखना है कि जिनको हाई बीपी, डायरिया, घुटनों में दर्द, अर्थराइटिस, गर्दन में दर्द या फिर हर्निया की समस्या हो तो उस व्यक्ति को यह आसन नहीं करना है।